हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में अपन बात करेंगे द Romantic Movement, जिसको रोमांटिसिज्म के नाम से जाना जाता है। वैसे तो जो रोमांटिसिज्म है वो बहुत बड़ा है, ये मूवमेंट बहुत बड़ा है, बहुत ही ज़्यादा लार्ज है, लेकिन हमने इसमें सिर्फ एग्ज़ाम की दृष्टि से अपना एग्ज़ाम ग्रेड सेकंड को लेकर जैसा कि पढ़ रहे हैं उसकी दृष्टि से ही मैंने इसको कॉन्साइजली ब्रीफली प्रस्तुत किया है इसमें, और उतना ही मटेरियल लिया है जो हमारे लिए यूजफुल यूजफुल है। तो सबसे पहले अपन देखते देखते हैं इसका जो टाइम पीरियड है वो कितना है। आ, ये शुरू हो जाता है 1798 से, the publication of lyrical ballad से शुरू हो जाता है और ये चलता है 1832 या 37। आपको ध्यान रखनी है, ये दोनों डेट ध्यान रखनी है और, और मोस्ट ऑफ प्रायोरिटी देनी है आपको 1832 अगर दोनों ऑप्शन में आते हैं तो। तो ये इसका Romantic Movement का टाइम पीरियड आपको सबसे पहले ध्यान रखना है। अब अपन समझते हैं रोमांटिसिज्म को, इसकी कुछ इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। ये जो शुरू होता है वो 1798 को शुरू हो जाता है with the publication of the lyrical ballads. Lyrical ballads एक कलेक्शन था जिसमें लगभग 23 पोइम थी और लगभग 4 पोइम्स तुम्हारी लिखी थी एस टी कॉलरिज ने और बाकी पोइम्स लिखी थी विलियम वर्ड्सवर्थ। तो ये दोनों के द्वारा लिखी गई थी लिरिकल बैलेड 1798 में पब्लिश हुई थी विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी कॉलरिज के द्वारा। इसको रिनेसा ऑफ वंडर कहा जाता है, रोमांटिसिज्म को रिनेसा ऑफ वंडर कहा जाता है। ये लाइन ध्यान रखनी है। Return to nature, return to nature इनका मेन स्लोगन था। रोमांटिसिज्म का मेन स्लोगन क्या था? रिटर्न टू नेचर, प्रकृति की तरफ लौटना। इनका जो इंटरेस्ट था वो सबसे ज़्यादा middle age of English literature की तरफ था। जो मिडल एज वाला लिटरेचर था उसकी तरफ इनका जो कीन इंटरेस्ट था वो था और उनसे ही बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। Addition of strangeness to beauty, सुंदरता को लेकर इनके अंदर इतनी अधिकता थी और वो फिर एक अजीब सा हमारे सामने प्रकट होने लग गया, मतलब सुंदरता के प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव थे ये। और इनकी कुछ विशेषताएं विशेष रूप से जो आपको ध्यान रखनी है, all romantic literature is subjective. ये आपको सबसे बड़ी बात ध्यान रखनी है कि इनका जो लिटरेचर था रोमांटिक लिटरेचर वो पूरा का पूरा सब्जेक्टिव था। लिटरेचर दो प्रकार का होता है, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में पर्सनल टच बिल्कुल नहीं होता और सब्जेक्टिव में होता है पर्सनल टच, यानी जो पोएट है उसके पर्सनल व्यूज होते हैं, उसमें उनकी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कुछ न कुछ उनकी लिटरेचर में मिलेगा। तो पर्सनल टच था इसमें। फ्री प्ले ऑफ इमेजिनेशन, कल्पना का बहुत ज़्यादा यूज हुआ था। Love for nature and for those who live on, uh, live in her lap, including animals, poor and the downtrodden.
ये लाइन आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है, लव फॉर नेचर। नेचर के लिए इनके अंदर बहुत ज़्यादा प्रेम था और ये उन लोगों के लिए भी था जो लिव इन हर लैब, इसकी गोदी में रहते हैं, जिसमें इंक्लूडिंग एनिमल्स, इसमें आपके एनिमल्स भी शामिल हैं, पुअर गरीब लोग भी शामिल हैं, और the down trodden, और जो बेचारे गरीब, आ, जो छोटी-छोटी डाउन ट्रोडन होना, छोटी-छोटी वनस्पति वगैरह बहुत सारी चीज़ें जो प्रकृति के नज़दीक है, बहुत ज़्यादा क्लोज हैं, बहुत सारे के सारे इसमें इंक्लूड है रोमांटिसिज्म के लिटरेचर में। Romantic poetry is a pessimistic in tone. जो रोमांटिक पोइट्री लिखी गई थी उनकी टोन विशेष रूप से पेसिमिस्टिक थी, पेसिमिस्टिक भी थी और ऑप्टिमिस्टिक भी, दोनों बातें थी, लेकिन जनरली बात करें तो पेसिमिस्टिक ज़्यादा थी। Middle ages have a special fascination to the poets. Poets बहुत ज़्यादा आकर्षित थे मिडिल एज से, मिडिल एज से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। In all romanticism is thus both revolt और रिवाइवल। जो रोमांटिसिज्म था वो एक रिवॉल्ट भी था और रिवाइवल था। रिवॉल्ट था ये एटीन सेंचुरी ट्रेडिशंस, जो एटीन सेंचुरी की ट्रेडिशन थी उनके लिए रिवॉल्ट था, और रिवाइवल था old English metres and old English masters poetry. जो रोमांटिक पोइट थे उन्होंने बहुत ज़्यादा ओल्ड डिक्शंस का यूज किया था, ओल्ड मीटर्स का यूज किया था, जैसे दाऊ दाई, ये इस टाइप के वर्ड्स इन्होंने यूज किए। तो इस तरीके से इन्होंने इस रूप में रिवाइवल था एक तरीके से, क्योंकि बीच में ये सारी चीज़ें विलुप्त हो गई थी जो एटीन सेंचुरी थी, तो उनसे हटकर ये कुछ नया लेके आए और विशेष रूप से ये प्रभावित थे मिडिल एज से। तो ये इनकी रूप से विशेषता, विशेषताओं के रूप में आपको ये बातें ध्यान रखनी है। इनका लिटरेचर सब्जेक्टिव था, इमेजिनेशन का बहुत ज़्यादा यूज़ था, और लव फॉर नेचर, नेचर के लिए तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव थे, नेचर के प्रति, नेचर से बहुत ज़्यादा लगाव था इनका। इनकी पोइट्री में पेसिमिस्टिक थी, मिडिल एज के प्रति बहुत ज़्यादा फैक्सीनेशन था, और रोमांटिक एक रिवॉल्ट था ये एटीन सेंचुरी ट्रेडिशंस के लिए, और एक रिवाइवल था ओल्ड इंग्लिश मीटर्स के लिए। तो ये इनकी विशेषताएं हैं। रोमांटिसिज्म विशेष रूप से दो जनरेशन में बटा हुआ है, एल्डर जनरेशन और यंगर जनरेशन। एल्डर जनरेशन में तुम्हारे तीन पोइट आते हैं, William Wordsworth, S T Coleridge और रॉबर्ट सौदे। और यंगर जनरेशन में P B Shelley, John Keats और लॉर्ड बायरन। तो ये आपको विशेष रूप से इनके जो पोइट्स हैं, टोटल सिक्स पोइट्स हैं, इनमें से इनकी जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पोइट्री है वो आपको ध्यान रखनी है। William Wordsworth, S T Coleridge की, P B Shelley, John Keats और लॉर्ड बायरन, इनकी महत्वपूर्ण कृतियों को आपको ध्यान रखना है। तो ये है आज का हमारा Romantic Movement जो शुरू हुआ था 1798 से लेके 1832 तक चला। हाँ, और इसकी कुछ बहुत सारी जो विशेषताएं मैंने ज़्यादा तो नहीं बताई हैं, एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं वो आपको ध्यान रखनी है। तो thanks for the watching the video. If you like the video please share with your friends. Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।